कई सारे startups launch होने के कुछ ही महीनों या सालों बाद बंद हो जाते हैं। आज के इस video में मैं आपके सामने पाँच ऐसे रीजंस रखना चाहता हूँ जिनके कारण startups fail होती हैं। हेलो एवरीवन, मेरा नाम Saurabh Mishra है, मैं Eiosys Private Limited company का सीईओ हूँ। मेरी कंपनी कस्टम वेब और मोबाइल ऐप्स बनाती है। Over the last ten years हमने कई सारे startups के लिए कस्टम सॉफ्टवेयर सोल्यूशन डेवलप किया है। Without wasting any time, let's get started. The first reason which I put forward, selecting wrong co-founder. अक्सर startups के जो को फाउंडर्स हैं उनमें क्लैशेस होने लग जाते हैं, एक जन दूसरे के काम में इंटरफेयर करने लग जाता है और जो भी को फाउंडर्स हैं वो डिसीजंस बड़े अलग-अलग लेने लग जाते हैं। अब अवॉइड करने का तरीका क्या है? सबसे पहले स्टार्टअप फाउंडर को ढूँढने में या लेने में, ऑन बोर्ड लेने में जल्दबाजी ना करें। ये देखिए कि जो दूसरा पर्सन है उसके और आपके विजन कितने अलाइंड हैं, और जैसे ही आप शुरू करते हैं स्टार्टअप, रोल्स और रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्लियरली डिवाइड कीजिए। एक जन बन गया चीफ प्रोडक्ट ऑफिसर, एक हो गया ऑपरेशंस हेड, एक हो गया आपका finance officer and so on. इससे आप लोगों के बीच में क्लैरिटी रहेगी, ऑटोनॉमिटी मिलेगी, अपनी स्पेस मिलेगी काम करने के लिए और डिसीजन लेने में। The second reason, solving wrong problem. कई सारे startups इमेजिनरी problem सॉल्व करते हैं जो रियलिस्टिक प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपको जानना है सही प्रॉब्लम क्या है जो सस्टेन करेगा, जो ग्रो कर पाएगा आइडिया, तो वो चीज़ करो जो आपको इच हो रहा था और आपने उसे स्क्रैच किया, you know. तो जितने भी आप सक्सेसफुल startups ले लीजिए, नेटफ्लिक्स, ऊबर, एयरबीएनबी वगैरह, इन्होंने सबसे पहले खुद की प्रॉब्लम सॉल्व की, उनको एक वो रियल, रियल प्रॉब्लम लगी और ये प्रॉब्लम जब उन्होंने इम्प्लीमेंट की तो वो स्केल अप किया उन्होंने उसको। So be realistic, solve the right problem for which you feel कि लोगों को फायदा हो पाएगा। The third reason for startup failure is delay in launch. कई सारे जो स्टार्टअप के जो टीम मेंबर्स हैं वो फीचर्स और चीज़ों को लेके इतने ज़्यादा इन्वॉल्व हो जाते हैं कि वो प्रोडक्ट यूआई को लेके, डिज़ाइन को लेके इतने इन्वॉल्व हो जाते हैं कि वो प्रोडक्ट डेवलपमेंट के बीच में नए नए फीचर्स ऐड करेंगे, डिज़ाइन चेंजेस करेंगे, एंड जिसके कारण आपका जो स्टार्टअप है वो launch, उसकी जो launch डेट है वो आगे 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 पुश होते जाती है। उसके कारण क्या होता है, कॉस्ट बढ़ जाती है, मोटिवेशन कम हो जाता है और रियल लोगों का feedback नहीं मिलता। तो ये गलती नहीं कीजिए। आपका जैसी फर्स्ट एमवीपी या फिर एक स्टेबल वर्जन जो जस्ट प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहा है रेडी है, गो फॉर launch. मैं टिपिकली सजेशन देता हूँ कि as low as let's say one and half month and as high as five months में आपका प्रोडक्ट launch हो जाना चाहिए। इनफैक्ट जो बेस्ट जो वाई कॉम्बिनेटर और सिक्वाया इसके जो फाउंडर्स हैं, पार्टनर्स हैं, उन लोग सजेस्ट करते हैं कि दो महीने में launch, ताकि आपका आइडिया टेस्ट होके आपको रियल feedback आना शुरू हो जाए। So that was the third problem. Fourth problem, कई सारे जो लोग हैं वो funding के ऊपर ज़्यादा स्ट्रेस करते हैं। इन्वेस्टर पिच डेक बना रहे हैं, ईमेल भेज रहे हैं, आउटरीच के मेल्स भेज रहे हैं, उनकी पूरी बोलते ना ध्यान रहता है कि कितनी जल्दी आपका इन्वेस्टर funding करें और कितनी जल्दी हमारा एग्जिट भी बन पाए स्टार्टअप से ना। That's a very wrong approach. आपके जो बिजनेस प्लान है उसमें profit should be an inherent part. आपकी जितना आप अपने स्टार्टअप को बूटस्ट्रैप कर पाए, except for few of course, अगर आपको स्पेस एक्स टाइप आप वो बनाना चाह रहे हैं startup, so you would require funding, but there are a number of ideas अगर जो आप सही तरीके से इंप्लीमेंट करें, you can bootstrap it and grow it organically. So और दूसरी इसी का सब पॉइंट है, डे जीरो से एग्जिट स्ट्रैटेजी के बारे में मत सोचिए कि मैं इतने पैसे कमाऊंगा, इतने करोड़, इतने मिलियन और निकल लूंगा। नहीं, that is as good as saying कि शादी के पहले दिन आप डिवोर्स के बारे में सोच रहे हो। So don't do that mistake. So that was with respect to the fourth pointer. The fifth and the last pointer is feedback. Feedback सुनो। कई सारे startups जैसे जैसे ग्रो करने लग जाते हैं, feedback को feedback को इंपॉर्टेंस कम देते हैं। Feedback वो चीज़ है जो feedback लूप जिसे हम बोलते हैं, वो चीज़ है जिससे आपका प्रोडक्ट निखरता है, उसमें इंक्रीमेंटल चेंजेस आ सकती हैं। सो फर्स्ट हैंड सुनिए और अपने कस्टमर्स और अपने स्टेक होल्डर्स को बताइए कि हाँ ये feedback भले आप इमीडिएटली नहीं कर पाओ, कोई बड़ा चेंज है, बट ये डाउन the line हम करने वाले हैं। Do not ignore it. कई बार वो हज़ारों फीडबैक्स में से दो तीन ऐसे सजेशंस रेल मिल जाते हैं जिसका आपका जिससे आपका प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा आगे बढ़ जाता है। और आपको ये फीडबैक्स के बेसिस पे आप पिवट भी कर सकते हैं अपने आइडिया को। So that was my fifth pointer. लोग feedback को इग्नोर करते हैं, so don't do that. So these were the five pointers जिनके कारण startups fail होती हैं या ये ये वो गलतियां करते हैं इसे। तो आशा करता हूँ आपको ये video पसंद आया होगा और आप इसमें से कोई गलती ना करें। और हाँ, अगर आपके मन में ऐसे और कोई से पॉइंटर हैं जो मैंने मिस किया है तो डिस्क्रिप्शन I mean comments में ज़रूर टाइप कीजिए। I would love to go through them. और अगर आपको ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस और देखने हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इसे लाइक करें, अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you everyone for your valuable time. Bye.